नमस्का दोस्तों स्वागत है आप सभी का इन खबर पर लुकसभा चुनाव में बीजेपी किसी पे कम होने की जमेनी परताल करने आये राश्टिय संगठन महामंत्री बीयल संतोस ने रविवार को दलित मंत्रीयों और बीजेपी अंसुचित मोर्चे से सवाल किये उन्होंने विपक्ष के हर फैलाए भ्रम का क्रामक जवाब देने के टिप्स भी दिये यूपी में साथ दलित मंत्री सरकार में हैं लोगसभा की जमीनी परताल में सामने आया कि जब विपक्ष ने संविधान बदलने और आरचन खत्म होने का नेरेटिव फैलाया तो कोई भी अपने स सरक्सार में समाज में बी ओटर को समझा नहीं सका कई लोगसभा सीनों पर तो यादों और दली से एक साह आं आगये सफ्पा की और खिसक गए और इससे सुरचे सेटों पर भी यूट नहीं मिले उपी में लोग सबय के सब्सके साथ 17 सीनाव कर दस साल पहले bean जेप को सभी सीटों पर जीत मिली थी 2019 में सिर्फ 14 सीटे ही बीजेपी के पास रह गई इस बार की लोगसभा चुनाव में बीजेपी को आठ सीटे मिली वहीं सपाको साथ कांग्रेस को एक और नगीना से आजास समाज पांटी के चंदर सेखर भी चुनाव जीत गए संतोस ने पूछा कि ऐ पताओं ने कहा कि जादा तर सरकारी विभागों में अब आउट सूर्सिंग से वर्तियां हो रही है इनमें आरक्षण नहीं होता है इसलिए अनसुची जात के लोगों को मौका कम मिल रहा है इससे दलित और पिछड़े वर के वाओं में नराजगी बढ़ गई है एक नेता ने सुझाओ दिया कि अगर इसमें भी दलितों के लिए अलग से आरक्षण दिया जाए तो दलित फिर से बीजेपी से जुल जाएगा वहीं दलित महिलाओं को अलग से विसेस आरक्षण देने की मांग बैठक में रखी गई विभक्ष ने संविधान बदलने और करने की पाइटी के लिए काम करते हैं और जब उनकी कोई नहीं सुनता तो नाराज होकर घर बैठ गए थे उन्हें मनाने की जवरत है बैठक में तैय हुआ कि अब दलितों के भी संबाद और बढ़ाया जाएगा जल्द ही मंतरी और अनुसुचित मोर्चे के नेता दलितों के घर जाएंगे हर मंडल में छोटे-छोटे सम्मेलन आयोजित किये जाएंगे सभी अभ्यानों में दलितों की भागीदारी बढ़ाई जाएगी इसके लिए पूरा प्लान तयार किया रहा है वहीं संतोस ने बीजेपी की सोसल मीडिया टीम को भी टिप्स दिये उन्होंने बताया कि सोसल मीडिया के पास 25-30,000 की टीम पूरे प्रदेश में है पर प्रदेश अध्यक्षा उसंगठन महामंत्री की हिट ट्वीट कम रिट्वीट होते हैं तो इस बात पर संतोस ने आक्रामा का भियान चलाने को कहा